हीरो की टू वीलर्स हो गई महगी फेश्टवल सीजन से पहले रुपए एक हजार तक बढ़ाई कीमतें रुपए 59,450 की है हीरो की सबसे सस्तिवाई नमस्कार मेरा नाम है सिवंकु स्वाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदा अन्योज हीरो मोटो कार्प ने गुरुवार से अपनी मोटर साइकिल और स्कूटर्स की कीमतों को एक हजार रुपए तक बढ़ा दिया है इंडिया में फेश्टवल सीजन सुरू होने से पहले कमपनी ने बड़ा कदम उठाया मंदी के प्रभाव से बचने के लिए कमपनी ने फैसला लिया है कमपनी के अधिकारी ने कहा कि इंफ्लिक्षन के इंपैक्ट से बचने के लिए गाडियों की कीमतों में बदलाव करने पड़े हैं सभी टू विलर्स की कीमतों को एक हजार रुपए तक बढ़ा रहे हैं गाड़ी की मॉडल और मार्किट को देखते हुए कीमतों में एक्जैक्ट बदला होंगे इंडिया में हीरो मोटो कार्प मोटर साइकल के चवदा और स्कूटर के चार माडल बेच रहा है बाइक इंग्यामन 1450 की एक एक लाख 32,000 रुपए की एक्स प्लस दोसो चार भी तक सामिल है तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि किन गाडियों के दाम बढ़ेंगे स्प्लेंडर, स्प्लेंडर प्लस, HF डिलक्स, HF हैंडेट, ग्लैमर XTEC, पैंसन XTEC, सूपर स्प्लेंडर ग्लैमर ग्लैमर के अनवास, पैसन प्रो, एक्स्ट्रीम, 160 हार, एक्स्ट्रीम 200S, एक्स प्लस दोसो चार भी और एक्स प्लस दोसो टी बाई वहीं प्लेजर डेश्टिना 125, न्यू मेश्टो एज 125 और मेश्टो एज 100 स्कूटर के भाव एक हजार उपए तक बढ़ेंगे वहीं हीरो मोटो काप ने एलेक्टिक टू वीलर बनाने के लिए कुछ समय पहले ही हिंदुस्तान प्रेटोलियम से पार्टनर्शिप की है हीरो मोटो काप टेक्नोलाजी पर तो वहीं HPCL फंडिंग और सेलिंग पर काम करेगा इस एभी की चार्जिंग ओपरेशन पूरी तरह से कैसलेस मॉडल पर वर्क करेगा यूरी रिपोर्ट दा खबरदा अन्योज